हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम शुरू कर रहे हैं surendramohanpathak द्वारा लिखा गया सुनील सीरीज का मजेदार उपन्यास विष कन्या का part six. Please like share subscribe my channel.
Hotel tourist Marina beach के पास स्थित एक ऐसा होटल था जिसके अस्तित्व की जानकारी राजनगर के केवल एक खास वर्ग को थी। वहाँ या तो वे लोग आते थे जिन्हें तन्हाई पसंद होती थी, या फिर वे लोग आते थे जो अपनी गुनाह भरी जिंदगी पर होटल टूरिस्ट के तन्हा वातावरण में पर्दा डालकर रखना चाहते थे। होटल के संचालकों को मालूम था कि आमतौर पर स्वयं को पति पत्नी घोषित करके वहां ठहरने वाले अधिक जोड़े या तो पति पत्नी होते नहीं थे, और अगर होते थे तो पति किसी और पत्नी का होता था और पत्नी किसी और पति की। वहां ठहरने आते थे बड़ी बड़ी कंपनियों के एग्जीक्यूटिव अपनी नौजवान सेक्रेटरियों के साथ, समाज के सम्मानित आधार स्तंभ अपनी पड़ोसियों की बीवियों के साथ, फिल्मों में काम पाने की इच्छुक युवतियां ऐसे फिल्मी लोगों के साथ जो उन्हें फिल्मों में काम दिलाने का पक्का वायदा करते थे, लेकिन अपना मतलब हल हो जाने के बाद अक्सर मुकर जाते थे। मौज मेले के रसिया ऐसे ही लोगों की वजह से होटल टूरिस्ट का धंधा खूब चलता था। होटल टूरिस्ट की इमारत आयताकार थी, एक मंजिली थी और उसकी आयत में एक बहुत बड़ा बहुत खूबसूरत लॉन था। आयत की एक भुजा खुली थी जिसका वहां ठहरने वालों को ही यह फायदा था कि वे बिना रिसेप्शन पर गए चुपचाप भी वहां से चेक आउट कर सकते थे। होटल वाले ऐसे चेक आउट से ऐतराज इसलिए नहीं करते थे क्योंकि मेहमान से किराया वे हमेशा एडवांस में वसूल कर लेते थे और वह किराया साधारण दरों से दुगना होता था। मंगलवार रात को बारह बजने से थोड़ी देर बाद एक भरपूर जवान युवती होटल के रिसेप्शन पर पहुंची। उसके भूरे बाल रेशम जैसे मुलायम थे और उसके पुष्ट कंधों पर सागर की लहरों की तरह बल खा रहे थे। उसके जिस्म से इंटीमेट की सौंधी सौंधी खुशबू उठ रही थी और चाल में एक ईमान खराब कर देने वाली मस्ती थी। वह चलते समय आगे कदम रखती थी तो उसकी पुष्ट जांघें उसकी सिल्क की साड़ी में से यूं नुमाया होती थी जैसे पारा दरदरा रहा हो। उसके भरपूर उन्नत वक्ष के बोझ से उसकी पतली कमर खम खाई मालूम होती थी। रिसेप्शन पर राजकिरण नाम का एक युवा क्लर्क उस समय मौजूद था। युवती पर निगाह पड़ते ही उसका दिल धड़कने लगा और उसकी आंखों में रंगीन सपने तैरने लगे। वह युवती वहां अक्सर आती थी।
और हमेशा चौदह नंबर स्वीट में ही ठहरती थी। एक बार जब उसका कथित पति यहाँ नहीं पहुँच पाया तो उसने रिसेप्शन पर फोन करके राजकिरण से जिन की एक बोतल मंगाई थी। वह जिन की बोतल लेकर खुद चौदह नंबर कमरे में गया था और फिर उसका जो अंजाम हुआ था, जिसे वह आज तक नहीं भूला था। हेलो, वह रिसेप्शन पर पहुंचकर मधुर स्वर में बोली, नमस्ते मिसेज भटनागर। राजकिरण आंखों ही आंखों में उसके आगे बिसता हुआ बोला, आज तो मौसम सुहाना है, रात में मस्ती गुली हुई है। वह मुस्कुराई, मेरा सूट खाली है? उसने पूछा। जी हाँ, राजकिरण बोला, आपका फोन आते ही मैंने चौदह नंबर सूट को आपके नाम रिजर्व कर दिया। राजकिरण ने देखा, युवती के कंधे से लटक रहे खुले बैग में से जानी वाकर की एक बंद बोतल की गर्दन बाहर झाँक रही थी। वह तनिक निराश हो उठा। युवती द्वारा उसे अपने कमरे में बुलाए जाने का बहाना तो खत्म। हमेशा की तरह युवती ने होटल के रजिस्टर पर mister and Mrs S K Bhatnagar लिखा। नाम के आगे नेपियन हिल की एक कोठी का पता लिखा और सौ सौ रुपए के दो नोट काउंटर पर डाल दिए। मिस्टर भटनागर अभी थोड़ी देर में आते ही होंगे। वह अपने खूबसूरत होठों पर एक चिता आकर्षक मुस्कुराहट लाती हुई बोली। वे रास्ते में गाड़ी में पेट्रोल डलवाने के लिए रुक गए थे। यस मैडम, राजकिरण आदरपूर्वक स्वर में बोला। कोई सोडा बर्फ वगैरह भिजवाऊं मिसेज भटनागर? नहीं, वह बोली, जरूरत नहीं, होगी तो खबर कर दूंगी। मन में निराशा का भाव लिए राजकिरण ने सहमति में सिर हिलाया। युवती ने काउंटर पर से अपने सूट की चाबी उठाई। एक चमकती हुई मुस्कुराहट बेचारे चारों खाने चित काउंटर क्लर्क पर डाली और अपनी मदमाती चाल चलती हुई वहां से बाहर निकल गई। आयताकार कंपाउंड को पार करके वह सामने कतार के सिर के दरवाजे के सामने पहुंची। काउंटर क्लर्क की व्यग्र सूरत याद आ जाने पर उसके मुंह से निकला, कैसे लार बह रही थी साले की, जैसे उसे वह न मिली तो अभी जान दे देगा। लेकिन उस बेचारे का क्या कसूर था? इस मामले में तो सारे ही मर्द कुत्ते होते थे जो जवान औरत को देखकर हाँफने लगते थे और लार टपकाने लगते थे। वह दरवाज़ा खोलकर भीतर दाखिल हुई। उसने भीतर की बत्ती जलाई और अपना कीमती कोट पलंग पर एक और डाल दिया। उसने अपना बैग कंधे पर से एक कुर्सी पर डाल दिया और उसमें से जानी वाकर की बोतल निकाल ली।
उसने बोतल की सील तोड़ी और वहीं पड़े एक गिलास को उठा, उसमें विस्की डाली, जिसे वह माथे पर हल्की सी शिकन लाए बिना गटागट पी गई। नीट विस्की उसके पेट की भीतरी परतों से जाकर टकराई तो उसके सारे जिस्म में करंट दौड़ गया। उसके चेहरे पर आनंद की चमक पैदा हुई। उसने गिलास में और विस्की डाली और गिलास हाथ में लेकर वह बाथरूम की तरफ बढ़ने लगी कि उसे ख्याल आया कि सूट का दरवाज़ा बंद नहीं किया था। उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा बंद किया। उसने ताले के छेद में चाबी डाली, लेकिन घुमाई नहीं। वह बाथरूम में पहुंची। वहां नीट विस्की की छोटी छोटी चुस्कियों के बीच वह एक एक करके अपने जिस्म के कपड़े उतारने लगी। अब एक ही अड़चन रह गई थी जिसे उसने दूर करना था। वह जानती थी कि वह डरने या घबराने वाली नहीं थी। इस अड़चन को भी वह हमेशा की तरह बड़ी सहूलियत से दूर कर सकती थी। उसने अपने सारे कपड़ों को एक साथ टांग दिया। शीशे के प्रतिबिंब में जो कुछ उसे दिखाई दिया उससे वह खुद ही बहुत खुश हुई। उसका संपूर्ण नग्न शरीर उस वक्त शीशे की तरह चमक रहा था। उसके होठों पर एक कुटिल मुस्कुराहट आई और वह धीरे से बुदबुदाई, वैसे ही मर जाएगा हरामजादा। उसने अपना विस्की का लगभग खाली गिलास उठा लिया और सारे जिस्म पर ऊंची एड़ी की सैंडल पहने वह बाथरूम से बाहर आई। कपड़ों के बंधन से मुक्त होकर उसे हमेशा बड़ी राहत महसूस होती थी। उसे यूं लग रहा था जैसे अभी तक वह गिरफ्तार थी और अभी वह आज़ाद हुई है। उसे लग रहा था कि तरीके से चैन की सांस उसे आई ही अब थी। उसने अपने बैग में से सिगरेट का पैकेट और लाइटर निकाल एक सिगरेट सुलगा लिया। उसने अपने गिलास में और विस्की डाली और फिर पलंग पर जाकर अधलेटी सी बैठ गई। पास ही मेज पर उस रोज का अखबार पड़ा था। उसने लापरवाही से अखबार उठा लिया और उसके पन्ने पलटने लगी। मुगलबाग के शॉपिंग सेंटर में डकैती पड़े चार दिन हो गए थे, लेकिन चार ही दिन में अखबार के लिहाज से डकैती की खबर ठंडी पड़ चुकी थी। उससे संबंधित खबर एक मुख्य पृष्ठ की हकदार नहीं रही थी। डकैतों के बारे में जो चंद खबरें छपी थी वे पांचवें पृष्ठ पर छपी थी और उनमें भी नया कुछ नहीं था, सिवाय इस बात के कि जयललिता अयंगर नामक किसी मद्रासी बच्ची ने फर्जी डॉक्टर आहूजा को एक बड़ी खूबसूरत युवती के साथ उसकी सफ़ेद एम्बेसडर कार में बैठकर वहां से कूच करते देखा था।
डकैती की रकम में से पचास हजार रुपए पब्लिक लूट कर ले गई थी। एक लाख रुपया पुलिस ने मेरी गो राउंड के एक घोड़े के खोखले पेट से बरामद किया था और बाकी की पंद्रह लाख की रकम का पुलिस को अभी तक कोई सुराग नहीं मिला था और न मिलने वाला था। युवती सिगरेट का एक लंबा कश लेने के बाद होठों में बुदबुदाई। उसने अखबार पर आगे निगाह डाली। डकैती की खबर से अलग जेरी के नौ नंबर कॉटेज में लगी आग और तरुण नागिया के कत्ल का भी जिक्र था। खबर के अनुसार उस संदर्भ में भी पुलिस को देव बाला नाम की एक युवती की बड़ी सरगर्मी से तलाश थी। पड़े तलाश करते रहो, वह बुदबुदाई, नहीं मिलने की देव बाला तुम्हें। अखबार में जलपरी पर से रजनीकांत उर्फ डॉक्टर आहूजा की लाश की बरामदगी की खबर नहीं छपी थी। शायद यह खबर वहां पहुंचने तक अखबार छप चुका था, लेकिन उसे मालूम था कि लाश बरामद हो चुकी थी और उस संदर्भ में भी पुलिस को देवबाला की तलाश थी। खबर के अंत में पुलिस की एक अपील छपी थी कि जिस किसी को भी R J S nine one four six number की नीली फिएट कहीं दिखाई दे, वह फौरन पुलिस को इत्तला करे। युवती ने एकाएक झुंझलाकर अखबार को फर्श पर फेंक दिया और अपना बैग फिर अपने समीप सरका लिया। बैग में से उसने एक बत्तीस कैलिबर की रिवाल्वर निकाली। उसने रिवाल्वर का चैम्बर खोलकर एक बार फिर से तसल्ली कर ली कि रिवाल्वर भरी हुई थी, हर खांचे में गोली मौजूद थी। फिर संतुष्टिपूर्ण ढंग से गर्दन हिलाते हुए उसने रिवाल्वर तकिए के नीचे सरका दिया और तकिए पर सिर रखकर लेट गई। लेकिन रिवाल्वर छुपाने के लिए वह जगह उसे जची नहीं। तकिए के थोड़ा सा भी इधर उधर सरकने से रिवाल्वर बाहर झांकने लगती थी। वह उठ बैठी। तकिए के नीचे से उसने रिवाल्वर निकाल ली। उसने अपने सैंडलें भी उतार फेंकी और पलंग पर चित लेट गई। अपना रिवाल्वर वाला हाथ उसने पलंग पर बिछे डनलप पिल्लो के गद्दे के नीचे पहुंचाने की कोशिश की, जहां कि वह बड़ी सहूलियत से पहुंच गया। उसने रिवाल्वर को गद्दे के नीचे रखकर खाली हाथ बाहर निकाल लिया। उसने पलंग पर दो तीन करवटें बदली और फिर अंदाजन गद्दे के नीचे हाथ डाला। रिवाल्वर फौरन उसके हाथ में आ गई। उसने रिवाल्वर से हाथ खींच लिया और संतुष्टिपूर्ण ढंग से गर्दन हिलाई। हाँ, यह इंतजाम ठीक था।
यहाँ रिवॉल्वर ज़्यादा अच्छी तरह छुपी रह सकती थी। जब उसके साथी का ध्यान रति क्रियाओं में लगा होगा तो वह धीरे से गद्दे के नीचे हाथ सरकाएगी, वहाँ से रिवॉल्वर निकालेगी और फिर काम तमाम। बिल्कुल वैसे ही जैसे रजनीकांत का काम तमाम हुआ था। उसने विस्की का गिलास खाली किया, सिगरेट का आखिरी कश लगाकर उसे एस्ट्रे में झोंका और पलंग पर चित लेट गई। उसके मानस पटल पर उन पुरुषों के अक्स उभरने लगे जिनके साथ वह हम बिस्तर हो चुकी थी। कुछ क्षण बाद अपनी रंगीनियों की पुरानी कहानियाँ याद कर उत्तेजित हो उठी थी। अब दिलीप दत्त का आवागमन अब किसी भी क्षण उपेक्षित था। मंगलवार रात को नौ बजे अर्जुन ने प्रेस क्लब के मेन हॉल में कदम रखा। एक कोने की मेज पर सुनील उसे अपने कुछ दोस्तों के साथ बैठा दिखाई दिया। अर्जुन ने समीप पहुंचकर उसके कंधे को छुआ। उसे देखते ही सुनील अपना विस्की का गिलास हाथ में लिए वहाँ से उठ खड़ा हुआ। वह अर्जुन को साथ लेकर लाउंज में आ गया। कहाँ मर गए थे? सुनील झुंझलाकर बोला। मरा कहाँ था गुरुजी? अर्जुन आहत भाव से बोला। एकदम ज़िंदा था और आपका ही बताया काम कर रहा था। शुक्र है, मैं तो समझा था तुम भूल भाल गए। कहाँ साहब, सारे राजनगर की सारा दिन खाक छानकर अभी लौटा हूँ। काम बना? हाँ, इसलिए तो आपको तलाश करता फिर रहा हूँ। मैं यूथ क्लब भी गया था। ओह, बोलो क्या खबर है? गुरुजी, अर्जुन तनिक शिकायत भरे स्वर में सुनील के विस्की की गिलास की ओर इशारा करता हुआ बोला, सोने की रंगत वाले इस तरल पदार्थ से भरा ऐसा ही एक पात्र क्या आपके इस बालक के भी हाथ में नहीं होना चाहिए? सुनील की बेसाख्ता हँसी निकल गई। अर्जुन को लेकर वह बार काउंटर पर पहुँचा। उसने अपना गिलास खाली किया और दो लार्ज ड्रिंक्स का ऑर्डर दिया। दोनों अगल बगल दो स्टूलों पर बैठ गए। सुनील ने लकी स्ट्राइक का एक सिगरेट सुलगा लिया। बार टेंडर ड्रिंक सर्व कर गया तो अर्जुन बोला, फैंसी ड्रेस के सामान किराए पर देने वाली तो बहुत दुकान निकल आई राजनगर में। सारा दिन बेशुमार जगहों पर धक्के खाने के बाद दुकान बंद होने के समय मैं रौनक बाजार में पहुँचा। वहाँ की एक दुकान पर पूछताछ करने पर मुझे वह जवाब दिया था जिसे सुनने के लिए दिन भर से मेरे कान तरस रहे थे। वहाँ से जोकरों की पोशाक किराए पर ली गई थी। सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला, जी हाँ, दो पोशाकें और जोकरों की सूरत में रबड़ के मुखौटे भी। दुकानदार ने मुझे रबड़ के मुखौटे दिखाए थे। उन पर जोकरों की परंपरागत सूरत इतनी नफासत से पेंट की हुई थी कि वह मुखौटा मुँह पर चढ़ा लेने और ऊपर से सिर पर जोकरों जैसी टोपी पहन लेने के बाद वह मुखौटा मुखौटा लगता ही नहीं था। वह तो रंगों में पेंट किया हुआ असली चेहरा मालूम होता था। ओह, तो यह बात है, तभी तो वे जोकर भीड़ में इतनी जल्दी गायब हो गए। उन्होंने मुखौटे और टोपियाँ उतारकर जेब में रख ली होंगी और जिस्म पर लंबे ओवरकोट पहन लिए होंगे, जिसकी वजह से जोकरों की पोशाकें छुप गई होंगी। ऐसा ही हुआ मालूम होता है। तुम आगे बढ़ो। अर्जुन ने विस्की का एक घूंट पिया और बोला, उस दुकानदार के कथा अनुसार शुक्रवार शाम एक बड़ी चमचमाती हुई औरत उसकी दुकान पर आई थी। उसने कहा था कि वह और उसका पति किसी फैंसी ड्रेस पार्टी में भाग लेने वाले थे, जिसके लिए उन्हें जोकरों के दो पूरे कॉस्ट्यूम चाहिए थे। युवती का हुलिया बयान किया उसने। हाँ, दुकानदार के कथा अनुसार उसके कंधों पर लहराते हुए रेशम से मुलायम भूरे बाल थे, बड़ी बड़ी आँखें थी, लंबी गर्दन थी, खूब बड़ी बड़ी कठोर छातियाँ थी, कमर पतली थी, कूले भारी थे, कद लंबा था। वह इंटीमेट सेट लगाए हुए थी और एक सफ़ेद एम्बेसडर चलाती हुई वह वहाँ पहुँची थी। फिर देवबाला अपना कुछ नाम पता बताया था उसने। प्रत्यक्ष सुनील ने पूछा। जी हाँ, अर्जुन बोला, नाम मिसेज एम के भटनागर और पता नंबर सत्रह Nepean Nepean Hill Road, Rajnagar. Costume किराए पर लेने के लिए नाम पता लिखवाना जरूरी होता था। दुकानदार ने कार का नंबर देखा था। नहीं, और गुरुजी, उस युवती का दुकानदार को लिखवाया पता भी नकली है। क्या मतलब? मैं नेपियन हिल रोड की सत्रह नंबर इमारत का चक्कर लगा आया हूँ। वह इमारत खाली पड़ी है। वहाँ न कोई मिसेज एम के भटनागर अब रहती है और न पहले कभी रहती थी। ओह, सुनील निराश स्वर में बोला। दुकानदार ने उसे कॉस्ट्यूम देते समय उसका पता चेक नहीं किया था। उसे क्या जरूरत पड़ी थी ऐसा करने की? वह सिक्योरिटी के तौर पर पोशाकों की पूरी कीमत भी तो रखवाता है, फिर पता लिखने की क्या जरूरत थी? खाना पूरी के लिए।
अगर वह युवती वे पोशाकें किराए पर ले गई थी तो वह उन्हें वापस भी लाई होगी। हाँ, शनिवार दोपहर के बाद किसी समय वे दोनों पोशाकें दुकानदार को लौटाकर अपनी सिक्योरिटी वापस ले गई थी। यानी कि टाए टाए फीस। वह दुकानदार उस युवती की तलाश के सिलसिले में हमारी कोई मदद नहीं कर सकता। उसे वह एडवांस में थोड़े ही मालूम था कि वह युवती वे पोशाकें किस लिए ले जा रही है। लेकिन डकैती की खबर अखबार में पढ़ने के बाद तो उसे यह बात सूझनी चाहिए थी, तब तो उसे पुलिस को खबर करनी चाहिए थी। मैंने यह सवाल उससे किया था। वह कहता था कि उसे पुलिस से डर लगता है, वह पुलिस के किसी झमेले में नहीं पड़ना चाहता। कमाल है, सिक्स सेंस भी तो कोई चीज़ होती है जो कि ज़रूरी नहीं हर किसी में हो। सुनील खामोश। उसने सिगरेट का एक लंबा कश लगाया। अर्जुन ने अपना विस्की का गिलास खाली किया और फिर बोला, लेकिन गुरुजी, एक शाबाशी के काबिल काम मैंने फिर भी किया है। क्या? सुनील अनमने स्वर में बोला, जोकरों की जो दो पोशाक वह औरत किराए पर ले गई थी, मैंने उसका मुआयना करने के लिए वे दुकानदार से मांगी थी। गुरुजी, मैंने पोशाकों की जेब टटोली थी तो एक की जेब में यह बरामद हुआ था। और अर्जुन ने एक तह किया हुआ कागज सुनील को थमा दिया। यह क्या है? सुनील ने पूछा। खोलकर देखिए। सुनील ने कागज को खोलकर सीधा किया। अरे, सुनील हैरानी से बोला, यह तो तरुण नागिया के बिना लाइसेंस गाड़ी चलाने और रॉन्ग पार्किंग के चालान का पर्चा है। जी हाँ, अर्जुन बोला, और इसका जोकरों की पोशाक की जेब से निकलना निर्विवाद रूप से यह साबित करता है कि वह डकैती में शामिल था। सुनील ने गौर से सारे पर्चे को फिर से पढ़ा। उस पर तरुण नागिया के नाम के साथ साथ उसका विक्रमपुरे का पता भी लिखा हुआ था। गाड़ी के नंबर के स्थान पर उस पर नीली फिएट का number R J S nine one four six दर्ज था। पर्चे के अनुसार शनिवार सुबह साढ़े नौ बजे hotel tourist Marina beach road पर वह चालान कटा था और चालान काटने वाले पुलिस अधिकारी का नाम एएसआई अनूप सिंह लिखा हुआ था। अब एएसआई अनूप सिंह को तलाश करना होगा, सुनील बोला, ताकि इस बारे में और कुछ मालूम हो सके।
अर्जुन खामोश रहा। सुनील ने वह कागज़ तह करके अपनी जेब में रख लिया और स्टूल से उतर पड़ा। अब मेरे लिए क्या हुक्म है? अर्जुन बोला, तुम्हारे लिए यह हुक्म है कि आज तुम मेरी ओर से यहाँ जी भरकर पियो और फिर कल पूरे दिन की छुट्टी मनाओ। Thank you, Arjun हर्षित स्वर में बोला। Thank you गुरुजी। तुमने वाइक बहुत अच्छा काम किया है अर्जुन। मैं इसका ज़िक्र राय से और हो सका तो मलिक साहब से भी करूँगा। Thank you sir. Bar tender को आवश्यक निर्देश देकर सुनील वहाँ से बाहर निकल गया। एएसआई अनूप सिंह का अता पता मालूम करते करते सुनील को आधी रात हो गई, लेकिन फिर भी उसने तभी उससे मिलने का फैसला किया। उसकी जानकारी के अनुसार वह सिविल लाइंस में बने पुलिस क्वार्टरों में रहता था। कोई पौने एक बजे सुनील ने सिविल लाइंस के उसके क्वार्टर की कॉलबेल बजाई। वह देखकर उसे बड़ी राहत महसूस हुई कि भीतर क्वार्टर में अभी बत्ती जल रही थी। दरवाज़ा एक युवती ने खोला। वह गले से लेकर टखनों तक आने वाला कोई बोरे जैसा ढीला परिधान पहने थी और अपने सिर के बाल उसने बहुत कसकर अपनी गर्दन के पीछे बांधे हुए थे। युवती को देखकर न जाने क्यों सुनील को कृष्णा की याद आ गई। एएसआई अनूप सिंह का यही घर है? सुनील ने पूछा। हाँ, युवती बोली, वो घर में है। हैं, लेकिन तुम कौन हो? मेरा नाम सुनील है, प्रेस रिपोर्टर हूँ। किसी वजह से मेरा उनसे फौरन मिलना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त? जी हाँ, लेकिन वो सो रहे हैं। आप बराए मेहरबानी उन्हें जगा दीजिए। मैं वायदा करता हूँ, मैं उनका ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करूँगा। तुम यहीं ठहरो। युवती ने उसके मुँह पर दरवाज़ा बंद कर दिया। सुनील प्रतीक्षा करता रहा। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा फिर खुला। इस बार चौखट पर एक लगभग पैंतीस साल का दुबला पतला आदमी प्रकट हुआ। क्या आफत आ गई? वह जल्लाकर बोला, चौधरी साहब। सुनील अनुनयपूर्ण स्वर में बोला, मैं बड़ी दूर से चलकर आया हूँ और यह मेरी नौकरी का सवाल है। सिर्फ़ पाँच मिनट के लिए मेरी खातिर थोड़ी सी जहमत गवारा कर लीजिए। आओ, शुक्रिया शुक्रिया। सुनील उसके चौखट से हटते ही भीतर दाखिल हुआ। अनूप सिंह उसे बैठकनुमा कमरे में ले आया। उसने सुनील को एक सोफे पर बिठाया, स्वयं उसके सामने बैठा और एक जम्हाई लेकर बोला, तुम अखबार वाले हो? जी हाँ। कौन सा अखबार? ब्लास्ट।
आधी रात को ब्लास्ट का ऐसा कौन सा काम है जो मेरे बिना अटका सा रहा है? सुनील ने अपनी जेब से चालान का पर्चा निकाला और उसे अनूप सिंह को दिखाता हुआ बोला, जरा इसे देखिए, क्या है यह? यह एक चालान है जो शनिवार सुबह आपने काटा था। अनूप सिंह ने कागज अपने हाथ में ले लिया और सरसरी तौर पर उसका मुआयना करता हुआ बोला, ठीक, सब कुछ तो दर्ज है इसमें, मैं इसमें क्या देखूं? आपको इस चालान के बारे में कुछ याद है? कुछ क्या, सब कुछ याद है। क्यों नहीं याद होगा? यह चालान काटे मुझे कौन से साल छह महीने हो गए हैं। शनिवार की ही तो बात है। आपका तो जनाब काम ही ऐसे चालान काटना है, इसीलिए मैंने सोचा कि इसके बारे में शायद आप भूल भाल गए हों। मैं नहीं भूला, मुझे सब याद है। वह छोकरा साला मुझे अकड़ न दिखाता तो शायद मैं उसका चालान काटता ही नहीं। वो फैलने लगा तो मैंने भी नहीं छोड़ा उसे। आप उस छोकरे का हुलिया बयान कर सकते हैं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। अनूप सिंह ने जो हुलिया बयान किया वह सरासर तरुण नागिया का था। चालान की नौबत कैसे आई थी? सुनील ने नया सवाल पूछा। उसकी गाड़ी सड़क पर यूं तिरछी खड़ी थी कि ट्रैफिक रुक रहा था। मैं आगे चौराहे पर ड्यूटी दे रहा था, जबकि किसी ने मुझे बताया कि टूरिस्ट होटल के सामने एक गाड़ी ऐसे बेहुदे ढंग से खड़ी थी कि रास्ता रुका हुआ था। मैं फौरन होटल के सामने पहुंचा। गाड़ी वहां बाइक बड़े अटपटे ढंग से खड़ी हुई थी। वह वही नीली फिएट थी जिसका आपने बाद में चालान काटा था। नंबर आर जे एस नौ एक चार छः। हाँ वही नंबर मुझे याद नहीं, लेकिन अगर चालान पर लिखा है तो यही होगा। फिर मैंने एक होटल कर्मचारी से पूछा कि वह गाड़ी होटल में ठहरे किसी आदमी की तो नहीं थी। मालूम हुआ कि उस गाड़ी का मालिक होटल में ही था। मैंने उसे बुलवाया तो वह वो छोकरा निकला जिसका मैंने अभी तुम्हें हुलिया बताया है। वह आकर बजाय इसके कि अपनी गलती माने, मुझी पर लाल पीला होने लगा पट्ठा। कहने लगा कि कोई गाड़ी को ठोकर मार गया था, जिसकी वजह से गाड़ी धक्का खाकर उस पोजीशन में पहुंच गई थी। तब भी अगर उसने बात तरीके से की होती तो मैं मान जाता, लेकिन वो तो ससुरा सिर पर ही चढ़ा जा रहा था। मुझे भी आ गया गुस्सा। पहले तो मैंने उसका रॉन्ग पार्किंग का चालान किया और फिर जब वह गाड़ी से सवार होकर उसे सीधी खड़ी करने लगा तो मैंने उसे लाइसेंस दिखाने के लिए कहा। वह लगा हील हुज्जत करने, लेकिन मैं अड़ा रहा।
बोला, लाइसेंस होटल में है। मैंने कहा, जाकर ले आ। फिर बोला कि शायद घर पर रह गया है। मैंने कह दिया कि ठीक है, मैं चालान काट देता हूँ, तू लाइसेंस कचहरी में दिखा दियो। चौधरी साहब, चालान पर आपने उसका विक्रमपुरे का पता लिखा है, लेकिन आप कहते हैं कि ठहरा वह होटल में था। आपने उससे पूछा नहीं कि वह क्या चक्कर था। मुझे ऐसी बात से क्या मतलब था? मुझे तो अपनी ड्यूटी भुगतानी ठहरी। वैसे मेरे ख्याल से पट्ठा तफरीह मार रहा था होटल में। कैसी तफरीह? अरे वही जो आजकल काम खराब करे दे रही है, छोकरीबाज और क्या। पट्ठा होटल में कमरा लेकर किसी माशूका के साथ मजे लूट रहा होगा। अच्छा, हाँ, और उसकी सूरत से ऐसा लगता भी था जैसे सारी रात किसी लुगाई के साथ बिस्तर में ही लोट लगाता रहा हो। वह नशे में तो नहीं था, लेकिन उसके मुंह से पिछली रात भी दारू की महक भी आ रही थी। वह होटल भी तो ससुरा ऐसा वैसा ही है। उस वक्त क्या ऐसा लग रहा था जैसे बिस्तर से निकल कर आया हो? नहीं, यूं तो नहाया धोया कहीं जाने को तैयार लग रहा था, लेकिन फिर भी हुलिया, खास तौर से आंखें बता रही थी कि पिछली रात उसने बहुत मस्ती मारी थी। उस वक्त क्या पहने था वो? उस वक्त तो वह एक लंबा ओवरकोट पहने था। कोट के बटन गले तक बंद थे और नीचे वह घुटनों से भी नीचे तक आ रहा था। उस ओवरकोट के अलावा उसकी सफ़ेद पतलून के सिर्फ पहुंचे ही दिखाई दे रहे थे। क्या यह भी हो सकता है कि उस ओवरकोट के नीचे वह जोकर की पोशाक पहने रहा हो? अब यह मुझे क्या मालूम, मैंने उसका ओवरकोट उगाड़ कर थोड़े ही देखा था। तभी जिस युवती ने दरवाज़ा खोला था वह शीशे के दो गिलासों में चाय ले आई। यह क्या? सुनील सकपकाकर बोला। चाय है। अनूप सिंह बोला, चाय नहीं पहचानते? लेकिन चौधरी साहब, इस तकलीफ की क्या जरूरत थी? पकड़ लो, पकड़ लो, मेरी जोरू घर आए मेहमान को चाय पिए बिना नहीं जाने देती। सुनील ने युवती के हाथ से चाय का गिलास ले लिया। उसने देखा युवती ने अपना बोरे जैसा ढीला डाला लबादा उतार दिया था और उसके स्थान पर खूब कसा हुआ ब्लाउज और साड़ी पहन ली थी। उसके सिर के बाल भी उसने खोल दिए थे, जो कि अब ढीले डाले से उसके कंधों तक लटक रहे थे। एकाएक सुनील के कानों में घंटियां सी बजने लगी। वह जल्दी जल्दी चाय पीने लगा।
अरे आराम से पियो, अनूप सिंह बोला, गर्म है। चौधरी साहब, सुनील बोला, मैंने इतनी रात गए आपको तंग तो ज़रूर किया है, लेकिन आज आपके घर में कदम रखने से एक ऐसी गुत्थी सुलझ गई है जो शायद और किसी तरीके से कभी न सुलझ पाती। हो सकता है आपकी दुआ से किसी का पुलंदा बनने से बच जाए। क्या बंधने से बच जाए? अनूप सिंह हैरानी से बोला, पुलंदा वो क्या होता है? वही जो कभी बन जाता है तो कभी बनने से बच जाता है। सुनील ने चाय का गिलास रखा और उठकर खड़ा हुआ। चौधरी साहब, मैं फिर आऊँगा, कम से कम एक बार और आपके यहाँ ज़रूर आऊँगा। किस लिए? आपको मिठाई खिलाने के लिए। नमस्ते। अपने पीछे भौचक्के से बैठे अनूप सिंह को छोड़कर सुनील वहाँ से बाहर निकल आया। सुनील होटल टूरिस्ट के रिसेप्शन पर पहुँचा। रिसेप्शन पर एक युवक मौजूद था जो काउंटर पर सिर टिकाए सोया पड़ा था। सुनील ने उसे झिझोड़कर जगाया। उसने हड़बड़ाकर आंखें खोली और बोला, सॉरी सर, मुझे तुम्हारे होटल में कमरा नहीं चाहिए। सुनील बोला, तो पहले जाग जाओ फिर बताता हूँ। मैं जगा हुआ हूँ तो सुनो, मेरा नाम सुनील है, मैं प्रेस रिपोर्टर हूँ। मैं तुमसे कुछ पूछने जा रहा हूँ। सवाल कान खोलकर सुनना, तभी ठीक से जवाब दे पाओगे। क्या पूछना चाहते हैं आप? तुम्हारा नाम क्या है? राजकिरण। राजकिरण, तुम्हारी यह रात की ड्यूटी कब से चल रही है? एक हफ्ते से। शुक्रवार रात को भी। फिर तो तुम यहाँ ड्यूटी पर रहे होंगे। हाँ, शुक्रवार रात को यहाँ तरुण नागिया नाम का एक युवक ठहरा था। उसके साथ शायद कोई युवती भी थी। सॉरी, ऐसे सवालों का जवाब देने की हमें इजाज़त नहीं। तो किसे इजाज़त है? मैनेजर को। उसे बुलाओ, मैं उसे इस वक्त डिस्टर्ब नहीं कर सकता। प्यारे लाल, अगर तुम उसे डिस्टर्ब नहीं करोगे तो जो कुछ मैं करूँगा उससे तुम्हारी नौकरी चली जाएगी। आप क्या करोगे? मैं यहाँ रेड करवा दूँगा। रेड? हाँ, तुम समझते हो, मुझे मालूम नहीं कि यह कैसा होटल है। उसने बेचैनी से पहलू बदला। और रेड की भी क्या ज़रूरत है? अगर मैंने अभी यूं ही गला फाड़ फाड़ कर पुलिस पुलिस चिल्लाना आरंभ कर दिया तो तुम्हारे आधे कमरों में ठहरे लोग खिड़कियों में से कूद कूद कर भागने लगेंगे। राजकिरण खामोश रहा। तो मैं शुरू करूं अपना प्रोग्राम? सुनील धमकी भरे स्वर में बोला। आप क्या जानना चाहते हैं? सवाल तुम्हें मालूम है। फैसला यह करो कि जवाब तुम दोगे कि तुम्हारा मैनेजर। आप कोई झमेला तो नहीं खड़ा करेंगे? कैसा झमेला? जिससे मेरी नौकरी पर आंच आए। सवाल ही नहीं पैदा होता। न सिर्फ तुम्हारी नौकरी पर आंच नहीं आएगी, बल्कि मैं तुमसे वायदा करता हूँ कि मैं रिजर्व बैंक के गवर्नर का अपने हाथ से साइन किया हुआ एक प्रशस्ति पत्र भी तुम्हें दिलवाऊंगा, जिससे यह साबित होगा कि तुम कितने चौकस कर्मचारी हो। प्रशस्ति पत्र? यह सुनील ने उसे बीस रुपए का एक नोट थमाया। ओह, क्या पूछ रहे थे आप? शुक्रवार रात को तरुण नागिया नाम का कोई युवक ठहरा था। राजकिरण ने होटल का रजिस्टर खोलकर उसमें शुक्रवार वाला पृष्ठ निकाला। नहीं, राजकिरण बोला, शुक्रवार रात को इस नाम का कोई आदमी यहाँ नहीं ठहरा था। प्यारे लाल, मुझे तुमसे इस बात की उम्मीद नहीं थी, लेकिन यह हकीकत है। सुनील एक क्षण संदिग्ध भाव से उसे घूरता रहा, फिर कुछ सोचकर बोला, देखो, हो सकता है रजिस्ट्रेशन के वक्त इस आदमी ने अपना नाम कुछ और बताया हो। मैं तुम्हारे सामने उसका हुलिया बयान करता हूँ, गौर से सुनना और फिर बताना कि इस शक्ल सूरत का कोई युवक क्या होटल में ठहरा था। राजकिरण ने सहमति में सिर हिलाया। सुनील ने बड़ी बारीकी से तरुण नागिया का हुलिया बयान किया। अच्छा वो, राजकिरण एकाएक बोल पड़ा, अब समझा मैं, अब समझ में आया। सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला, हाँ, ये साहब तो शुक्रवार की रात को होटल में थे। नाम क्या बताया था उन्होंने अपना? कोई नाम नहीं बताया था। नाम बताने की इन्हें जरूरत ही नहीं थी। ये साहब तो, हाँ हाँ, ये साहब तो मिसेज भटनागर के साथ थे। मिसेज भटनागर? कौन Mrs Bhatnagar? Mrs S K Bhatnagar. वे यहाँ की रेगुलर पैटर्न हैं, अक्सर यहाँ आकर ठहरती हैं। वे हमेशा पहले रिसेप्शन पर आती हैं और फिर मिस्टर एंड मिसेज भटनागर के नाम से स्वीट बुक कर लेती हैं। उसके साथ जो भी साहब होते हैं वे हमेशा बाद में आते हैं। हर बार एक ही साहब नहीं आते। युवक हिचकिचाया। देखो, सुनील गंभीरता से बोला, मुझे तुम्हारे होटल के धंधे से कुछ नहीं लेना देना। मैं किसी और वजह से ही सवाल पूछ रहा हूँ, इसीलिए खामखा हिचकिचाओ मत। हर बार एक ही साहब तो नहीं आते।
राजकिरण दबे स्वर में बोला, लेकिन हमारे होटल की खाना पूर्ति के लिहाज से उसके स्वीट ले लेने के बाद जो भी साहब आते वे मिस्टर भटनागर होते हैं। ये मिसेज भटनागर यहाँ अक्सर आती है। जी हाँ, हफ्ते में दो तीन फेरे तो लग ही जाते हैं इनके, और ठहरती हमेशा ओवरनाइट ही है, यानी कि रात को आती है और सुबह को चली जाती है। जी हाँ, और मिस्टर भटनागर हर बार कोई नए साहब होते हैं, ऐसी बात तो नहीं। कई बार वे किन्हीं एक साहब के साथ कई कई बार आती थी। जिस लड़के का आपने हुलिया बयान किया था, आठ दस बार तो वही आ चुका है मिसेज भटनागर के साथ। आठ दस बार वह कितने अरसे में आया है? पिछले कुछ हफ्ते में। हूँ, अब जरा बड़ी सावधानी से मिसेज भटनागर का हुलिया बयान करो। वो राजकिरण ने शुरू किया, बड़ी खूबसूरत है, बड़ी जवान है, वह तो वे होंगी ही। इसके अलावा और क्या है वो? मेरा मतलब है उम्र, कद, काट और रखरखाव वगैरह में वगैरह के बारे में बताओ। उम्र कोई पच्चीस छब्बीस साल, कद साढ़े पाँच फुट से कम तो क्या होगा, लंबी गर्दन, बड़ी बड़ी मंदबरी आंखें, उन्नत वक्ष, पतली कमर, बारीक कूल्हे, चाल बड़ी मस्तानी, आवाज़ बड़ी मीठी, हंसी बड़ी लुभावनी। बाल बाल कैसे थे उनके? देखने में तो वे भूरे रंग के लंबे रेशमी मुलायम बाल थे। देखने में क्या मतलब? राजकिरण हिचकिचाया। ओह, कम ऑन, सुनील उतावले स्वर में बोला। भाई साहब, वह कठिन स्वर में बोला, बाल उसके नकली थे। वह भूरे रंग के रेशमी मुलायम बालों का विग लगाती थी। उसके असली बाल तो स्याह काले थे और वे खास लंबे तो नहीं थे। तुम्हें कैसे मालूम है कि वह विग लगाती थी? राजकिरण ने एक बार मुंह खोला और बीच लिया। उसने बेचैनी से पहलू बदला। देखो, सुनील कठोर स्वर में बोला, अब टाल मटोल की कोशिश मत करो, जो कहना है फौरन कहो। रिजर्व बैंक के गवर्नर का जो प्रशस्ति पत्र आप मुझे दे रहे हैं, वह सुनील के हाथों में थमे बीस की नोट की ओर संकेत करता हुआ एकाएक बदले स्वर में बोला, वह जरा बड़े कागज पर छपा हुआ दे तो बात बने। सुनील ने जेब से एक पचास का नोट निकाला और उसकी मुट्ठी में ठूस दिया। अब बोलो, वह उतावले स्वर में बोला। राजकिरण काउंटर पर तनिक आगे को झुक गया और बड़े रहस्यपूर्ण स्वर में बोला, यह कोई एक महीना पहले की बात है। तब भी मेरी रात की ड्यूटी थी और मैं यहाँ रिसेप्शन पर मौजूद था।
जब वह हमेशा की तरह आधी रात के करीब यहाँ आई थी। हमेशा की तरह उसने रजिस्टर पर मिस्टर एंड मिसेज भटनागर लिखकर साइन किए थे और मुझे कहा था कि मिस्टर भटनागर रास्ते में कहीं अटक गए थे, वे थोड़ी देर बाद आने वाले थे। आमतौर पर कथित मिस्टर भटनागर पाँच दस मिनट में यहाँ पहुँच जाया करते थे, लेकिन उस रोज एक बजे तक वे साहब न पहुँचे। फिर एकाएक मिसेज भटनागर का अपने स्वीट से रिसेप्शन पर फोन आया। मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे जिन की एक बोतल का इंतजाम करने को कहा।
आज की कहानी बस यहीं तक। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। अगर आपको यह नॉवेल पसंद आया हो तो please like, share, subscribe my channel.